अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं अक्सा, आप देख रहे हैं kitchen with Aqsa YouTube channel. आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही ज़बरदस्त mooli ke parathe की रेसिपी लेके आई हूँ। आपने बहुत ही mooli ke parathe बनाकर खाए होंगे, लेकिन मैं आज आप लोगों को कुछ ऐसे इंग्रेडिएंट्स बताऊंगी जिससे आपके mooli ke parathe जो हैं बहुत ही ज़बरदस्त बनकर तैयार होंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे मैंने लिया है एक कप गेहूं का आटा और अब हम इसमें डाल देंगे एक कप मैदा। दोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। मैदा डालने से ये होगा कि paratha जो है बहुत ही क्रंची बनकर तैयार होंगे। तो वहाँ चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब हम इसमें डालेंगे वन टेबलस्पून मेल्टेड घी। आपने इसमें ऑयल का बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करना। और अब हम इसमें डालेंगे वन टीस्पून नमक और अब हम इन सब चीज़ों को भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आपने इसे अच्छे से मिक्स करना है। और अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी करते हुए इसे गूंद लेंगे। जिस तरह से हम रोटी बनाने के लिए नॉर्मली आटे को गूंदते हैं, इसी तरह से आपने इसे गूंदना है। थोड़ा-थोड़ा पानी शामिल करते जाएंगे और इसे गूंदते जाएंगे। और ये देखो डो जो अच्छे से इकट्ठा होना शुरू हो गई है। अब हम इसे अच्छे से गूंद लेंगे तकरीबन चार से पाँच मिनट के लिए। आप आटे को जितना ज़्यादा गूंदेंगे paratha जो उतना ही अच्छा बनकर तैयार होगा। और ये देखिए आटे को गूंदते तकरीबन चार से पाँच मिनट हो चुके हैं और डो जो है इस तरह से सॉफ्ट होनी चाहिए और इसी तरह से नीट होनी चाहिए। अब हम इसे एक बाउल में डाल देंगे और इसे कवर करके तकरीबन पंद्रह मिनट के लिए रेस्ट देंगे। तब तक हम paratha के लिए फिलिंग तैयार करेंगे। उसके लिए मैंने यहाँ पे लिए एक बड़ी साइज़ की मूली, मैंने उसे ग्रेटर की मदद से अच्छे से ग्रेट कर लिया था। अब हम इसका पानी जो अच्छे से निचोड़ देंगे। पानी आपने अच्छे से निचोड़ना है वरना paratha जो है अच्छा नहीं बनेगा, बल्कि वो सॉफ्ट हो जाएगा। कुछ लोग जो हैं मूली के पानी को आटे में डालकर आटे को गूंदते हैं। आप चाहें तो इस तरह से भी कर सकते हैं। इसका पानी हम अच्छे से निचोड़ लेंगे। और ये देखें मूली के पानी को मैंने अच्छे से निचोड़ लिया है। अब हम इसमें डालेंगे वन फोर्थ कप बारीक कटी हुई मेथी। ये मार्केट से इजीली मिल जाती है, इसे बहुत ही ज़बरदस्त टेस्ट आता है। और अब हम इसमें डालेंगे वन फोर्थ कप कटा हुआ सब्ज़ धनिया। और अब हम इसमें डालेंगे डेढ़ खाने का चम्मच बारीक कटी हुई सब्ज़ मिर्चें।
आप अपने टेस्ट के मुताबिक डाल सकते हैं। और अब हम इसमें डालेंगे वन फोर टी स्पून अजवाइन, इससे बहुत ही ज़बरदस्त टेस्ट आता है। और अब हम इसमें डालेंगे हाफ़ टेबल स्पून ज़ीरा। मैंने यहाँ पे साबुत ज़ीरा इस्तेमाल किया है। अब हम इसमें डालेंगे हाफ़ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर। और अब हम इसमें डालेंगे नमक। आप अपने जायके के मुताबिक डाल सकते हैं। आप तमाम चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। अभी मैंने यहाँ पे कंप्लीट स्पाइसेस जो है ऐड नहीं किए, तो इसलिए आपने वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना। और अब हम इसमें डालेंगे हाफ़ टेबल स्पून आमचूर पाउडर और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और हमारी फीलिंग जो है बनकर तैयार हो चुकी है। और यह देखें डो को रेस्ट पे रखे हुए तकरीबन पंद्रह मिनट हो चुकी है। और देखें डो जो है कितनी ज़बरदस्त तैयार हुई है। और अब हम यहाँ पे लेंगे थोड़ा सा खुश्का और इसे साइड पे रख के हम इसके तकरीबन चार से पाँच छोटे छोटे पेड़े जो हैं वो बना लेंगे। दो कप आटे से तकरीबन तीन पराठे जो है आराम से बन जाएंगे। आपको जितना पराठे का साइज़ पसंद हो आप उस हिसाब से पेड़ा जो वो बना सकते हैं। और ये देखें हम इस तरह से सारे के सारे पेड़े जो है बना लेंगे। और अब हम थोड़ा सा खुश्का डालेंगे और इसे अच्छे से फैला लिया मैंने। अब हम जो पेड़े तैयार किए थे उसे इस तरह से किनारों को हाथ की मदद से बारीक कर लेंगे और इसे रोलिंग पिन की मदद से अच्छे से रोल कर लेंगे। आपने इसे ज़्यादा पतला रोल नहीं करना क्योंकि हम इसमें फिलिंग डालने के बाद भी इसे रोल करेंगे। और ये देखिए इस साइज से हम जो है इसे रोल करते जाएंगे और इसे एक साइड पे रखते जाएंगे। और इसी तरह से हम दूसरा जो है पेड़ा उसे भी इसी तरह से रोल कर लेंगे। सबसे पहले हाथों से किनारे को अच्छे से बारीक कर लेंगे और फिर इसे हम अच्छे से बेल लेंगे। और अब हम इसमें फीलिंग डाल देंगे। आपको जितनी फीलिंग पसंद हो आप उतनी डाल सकते हैं। और अब हम इसके ऊपर जो दूसरा रोटी बनाई थी हम इसके ऊपर रख देंगे और इसे साइडों से प्रेस कर देंगे ताकि फीलिंग जो है बाहर ना जाए। और अब हम इसे रोलिंग पिन की मदद से थोड़ा सा बेल लेंगे।
यहाँ पे मैंने तवे को गर्म होने के लिए रख दिया था। अब हम पराठे को तवे पर डाल देंगे और इसे स्लो फ्लेम पर तकरीबन दो से तीन मिनट के लिए पकाएंगे एक साइड से। और ये देखिए, एक साइड से पकते हुए एक से दो मिनट हो चुके हैं। अब हम इसकी साइड जो है चेंज कर देंगे और इसे दूसरी साइड से भी तकरीबन एक से दो मिनट के लिए पकाएंगे बिल्कुल स्लो फ्लेम पे। एक से दो मिनट हो चुके हैं। अब हम इसके साइड चेंज कर देंगे और अब हम इसके ऊपर जो है घी लगा देंगे। मैं यहाँ पर देसी घी इस्तेमाल कर रही हूँ। घी लगाने से ये होता है कि आपके पराठे जो हैं खस्ता बनकर तैयार होते हैं। अब हम इसकी साइड चेंज कर देंगे और इसे भी एक साइड से अच्छे से पका लेंगे। ये जो दूसरी साइड है उसके ऊपर हम घी नहीं लगाएंगे। और अब हम इसे इस तरह से गोल गोल घुमाते हुए अच्छे से पका लेंगे। और अब हम इसकी साइड जो है चेंज कर देंगे। और ये देखिए, mooli ka paratha जो बनकर तैयार हो चुके हैं। हमने इसे अच्छे से पकाना है। और ये देखिए, बहुत ही ज़बरदस्त बनकर तैयार हुआ है। और ये देखिए, paratha जो बनकर तैयार हो चुका है। आप इसे दही के साथ खा सकते हैं। मैं और अब आप लोगों को खा के बताती हूँ कि ये कैसा बना है। और paratha जो है बहुत ही मज़े का बनकर तैयार हुआ था। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगे तो हमारी वीडियो को करें लाइक, चैनल को करें सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशंस को ऑन करें। मुझे दीजिए इजाज़त, तो अपनी दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।